हेलो एवरीवन, आज है 31 अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Alok Industries के बारे में। देखिए 20 रुपए के आसपास Alok Industries का जो शेयर है ये अभी ट्रेड कर रहा है और आज बहुत बड़ी 11 से 12% की तेज़ी इसने दिखाई है। देखो तेज़ी की वजह भी है, बातचीत करेंगे उसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो शेयर ट्रेड कर रहा है 20 रुपये के करीब और पिछले एक महीने में तकरीबन 30% की तेज़ी और शानदार तेज़ी है। 15 रुपये से 20 रुपये पर पहुंचा है ये शेयर, तो काफ़ी अच्छी रफ्तार इसने पकड़ी ज़रूर है। हालांकि फंडामेंटल देखा जाए तो काफ़ी वीक है। बस एक पॉजिटिव चीज़ यहाँ पर है और वो ये है कि इसके जो मालिक है वो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ है। यहाँ पर जो आज तेज़ी आई उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि 116 मिलियन शेयर्स के हैंड एक्सचेंज होते नजर आए। देखिए बड़ी क्वांटिटी में आज खरीदारी बिकवाली हुई, जिसके चलते कह सकते हैं कि आज इतना बड़ा वॉल्यूम हमें देखने को मिला। कंबाइंड अगर हम देखें तो 116.46 मिलियन शेयर्स अगर आप देखोगे तो आज यहाँ पर एक्सचेंज होते हमें नजर आए। बीएसई और एनएसई में मल्टीपल ब्लॉक डील्स यहाँ पर हुई, जिसके चलते कह सकते हैं कि तेज़ी देखने को मिली। शायद कुछ पर्दे के पीछे कुछ हो रहा होगा, पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक महीने में तेज़ी तो इसने डेफिनेटली काफ़ी अच्छी पकड़ ली है। और अगर आप देखो तो 14 अगस्त को बिलियनर Mukesh Ambani जो है उनकी Reliance Industries said it would likely to invest around 14,200 crore in its subsidiaries in current financial year. The largest chunk of 7,000 crore would go to Alok Industries. देखो भैया, अंबानी जी ने कहा है कि बहुत सारा पैसा वो अपनी सब्सिडीज़ में इन्वेस्ट करने वाले हैं और एक बहुत बड़ा अमाउंट जो है, जो 7,000 करोड़ रुपए है जो है वो Alok Industries में जाने वाले हैं। और यही वो खबर है जिसके चलते तेज़ी देखने को मिली और यही वो खबर है जिसके चलते आज इतनी बड़ी ब्लॉक डील्स हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। Reliance propose to provide support to Alok Industries through investment in securities, loan and advances and guarantees from time to time to enable Alok Industries Limited to meet its funding requirement. तो भैया रिलायंस पूरा पूरा सपोर्ट करने को यहाँ पर तैयार है। और अगर हम बात करने जाए तो Alok Industries में हालांकि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने इसको खरीदा है। Alok Industries पहले दिवालिया हो चुकी थी, वहाँ से रिलायंस इंडस्ट्रीज़ और GeM financial asset reconstruction companies ने इसको खरीदा। यहाँ पर अगर हम देखोगे तो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के पास Alok Industries के 40.01% का स्टेक है, जबकि जेएम फाइनेंशियल के पास तकरीबन 34.99% का स्टेक है। कंबाइन दोनों का मिलाकर तकरीबन तकरीबन 75% का होल्ड यहाँ पर बनता है। और आज वॉल्यूम देखते ही बनते हैं कि भैया वॉल्यूम अगर आप देखोगे तो 17 करोड़ से भी ज़्यादा के हैं। बहुत बड़ी क्वांटिटी में शेयर हमें ट्रेड होते नजर आए, जिसके रीज़न जाहिर सी बात है बड़ी ब्लॉक डील्स और ब्लॉक डील्स की वजह जो अनाउंसमेंट है कि रिलायंस भैया टाइम टू टाइम अच्छा खासा यहाँ पर पैसा इन्वेस्ट करने वाला है, जिसके चलते तेज़ी देखने को मिली, वरना फंडामेंटल्स तो वीक है ही। According to money control user 87% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो और 13% लोग कह रहे हैं बेचो और भाग जाओ। इनके नंबर्स अगर आप देखोगे क्वार्टरली तो आपको उतने ज़्यादा प्रभावित नहीं करेंगे, बल्कि डिक्लाइन वाला ही मोड यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है रेवेन्यू वाइज, और प्रॉफिट वाइज है नहीं, लगातार बढ़ते हुए नुकसान है, लॉसेस में है कंपनी, लगातार बड़े बड़े लॉस ये रिपोर्ट कर रही है। आलोक को लेकर अगर बात करी जाए तो भैया कोई भी एनालिस्ट यहाँ पर खरीदारी की बात नहीं कर रहा है। शेयर होल्डिंग में भी अगर हम देखें तो प्रमोटर के पास होल्डिंग 75% की और यहाँ पर प्रमोटर में रिलायंस और जेएम फाइनेंशियल दोनों के मिलाकर ये होल्डिंग बनती है। म्यूचुअल फंड के पास कुछ भी नहीं है, डोमेस्टिक के पास 0.32% की होल्डिंग है, एफआईएल के पास 2.16% की होल्डिंग है, रिटेल और अदर के मिलाकर बनती है 22.52%, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 16.53% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं। देखिए ओवरऑल Alok Industries को लेकर मैं इतना कहूँगा कि तेज़ी आई है, अच्छी बात है। पिछले एक साल का भी अगर आप ग्राफ यहाँ पर देखोगे तो लगातार डिक्लाइन वाला मोड था, वहाँ से अच्छी खासी तेज़ी इसने पकड़ी है। 10 रुपये 10.5 रुपये के आसपास शेयर चला गया था, वहाँ से लेकर अब तक अगर हम देखें तो ऑलमोस्ट 90% का रिटर्न ये आपको दे चुका है। तो बेहतरीन तेज़ी यहाँ पर देखने को मिल रही है। अगर आप 5 साल का ग्राफ देखोगे तो भैया बीच बीच में अटेम्प्ट ज़रूर किए थे इसने तेज़ी के, लेकिन हर बार गिरा, अटेम्प्ट करा हर बार गिरा। लेकिन इस बार जो मैनेजमेंट की कमेंट्री आई कि भैया लगातार तकरीबन 7,000 करोड़ रुपए ये लोग इन्वेस्ट करेंगे, ये बहुत बड़ी कमेंट्री है। अभी देखने होंगे कि अगले कुछ क्वार्टर में Alok Industries का परफॉर्मेंस कैसा रहता है। मेरे हिसाब से फंडामेंटली तो कंपनी वीक है, लेकिन अगर कुछ चमत्कार होता है तो वो आने वाला वक्त बताएगा। अगर आपके पास है तो रख सकते हो इसको। और जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, अगेन मैं कहूँगा कि डिक्लाइन का वेट करना चाहिए। मुझे लगता है कि 15-16 रुपये के लेवल पर शायद अच्छे अपॉर्चुनिटीज़ बन सकती है, ये मेरा मानना है, बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Alok Industries के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.